question number 14 जो है integrals की exercise 7.2 से लिया गया है इसमें 1 upon में x log x की power m का integration हमारे को करना है और जहांकि x जो है वो एक positive number है तो इसमें हम अगर log x को हम अगर t मान लें तो उसका differentiation करने से हम 1 upon में x dx को dt में change कर सकते हैं तो इसी को ध्यान में रखते हुए हम जो है यहां पर जो है log x है इसको हम t मान लेंगे तो log x की power m जो है वो तो tm हो जाएगा और log x का differentiation हो गया 1 upon में x dx और t का हो गया dt जाने के 1 upon में x dx को dt से replace किया जा सकता है और हमारे पास integration करने के लिए 1 upon में t की power m रह जाएगा तो इस तरह से जो है हमने लिखा log x की जगा t लिख दिया तो यह नीचे denominator में t की power m आ गया अब यह t की power m उपर जाके t की power minus m हो जाएगा और इसका जो है हम फिर integration कर देंगे t के साथ तो यह जो है t और लिखके और पावर एक बढ़ जाती है integration में तो 1-m हो गया और नीचे भी 1-m आ जाएगा प्लस में c एक constant लगा देंगे अब t की value जो है हमने जो मानी थी log x उसको दुबारा से यहां पर रख देंगे तो log x की power 1-m और नीचे जो है यह हो जाएगा में यह 1-m या 1-m को log x की नीचे भी लिख सकते हैं तो प्लस में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दवाना ना भूले